सो हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2002 में आई फिल्म ये दिल आशकाना के हिरो करन नात की इनकी ये फिल्म सुपर हिट रही थी लेकिन फिर भी क्यों करन बॉली बुड में अपनी खास पैसान नहीं बना पाए क्यों ये बन फिल्म बंडर एक्टर बन कर रहे गए तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं इनकी इस वीडियो को और जानते हैं कि आजकल ये कहां हैं और क्या कर रहे हैं दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस उपर वाले ब कहां चन्म हुआ इंग पितहillarकेशन मेहां झार किसनाथ अनिल कपूर और माधुरी दिक्सित जैसे कलाकारों के मेनेजर रह चुकी हैं और ने इनकी माता रीमा राकाशनाथ भी सवाजन जैसे फिल्मों की राइटर रह चुकी हैं इनके अलावा इनकी दो बहने भी हैं जिनका नाम साहिनानात और दक्छीनानात है दोस्तों अगर बात करें करणात के फैमली बैक्ग्राउंड की तो ये बॉली बुड के काफी अच्छी फैमली से आते हैं इनके नाम दया किशन सफरू एक जाने माने करेक्टर आर्टिस्ट थे उन्होंने तीन सो से भी ज्यादा फल्मों में काम किया था और करन के मामा तेज सफरू भी बॉली बुड के जाने माने एक्टर थे इनकी मौसी प्रीदी सफरू भी बॉली बुड की मसहूर कलाकार रह चुकी है अगर बात करें करन के फिल्मी करियर की शुरूआत की तो आपको हम बता दें कि इन्होंने 1987 में आया निल कपूर की फिल्म मिस्टर इंडिया से बॉली बुड में ऐसे चाइल्ड एक्टर डिव्यू किया था इस फिल्म में इन्होंने चश्मिस बच्चे जुगल का किरदार निवाया था इसके बाद इन्होंने फिल्मों से ब्रेक ले लिया और फिर जब एक वार करन जिम में बर्काउट कर रहे थे तो डारेक्टर राइटर जोई अगस्टीन के नजर इन पर पड़ी दरसल वो अपनी अपकमिंग मूवी के लिए एक ऐसे चेहरे की तलास में थे जिसके चेहरे पर चॉकलेटी बॉई बाई बाले एक्सप्रेशन हो और बाडी से सुडॉल हो फिर किया था जोई अगस्टीन ने कलन को अपनी आने वाली फिल्म पागलपन में ऐसे लीड एक्टर साइन कर लिया और फिर सन 2001 में इनों ने इस फिल्म से बॉली बड़ में बतोर लीड एक्टर डेवियू किया इस फिल्म में इनके साथ आरती अगरवाल दिखें थी लेकिन इनकी ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर खास कमाल नहीं दिखा पाई और फ्लॉप रही इसके बाद इनकी सन 2002 में रोमांटिक थ्रिलर एक्शन मूबी ये दिल आसकाना आई इसमें इनके साथ जीविदा सर्मा थी इस फिल्म को फूल और कांटे जैसी फिल्म बना चुके डारेक्टर कुकु कोली ने बनाया था इनकी ये फिल्म सुपर हिट रही और इस फिल्म के गानों को भी आडियंस ने खूब पसंद किया इसके बाद इन्होंने 2003 में फिल्म की ये एक हौरर थ्रिलर फिल्म थी इनकी ये फिल्म खास कमान नहीं दिखाई और फ्लॉप रही फिर ये 2003 में आई मल्टी स्टार्टर फिल्म एलोसी कारगिल में दिखे लेकिन इस फिल्म में लोगों ने इन्हें खास नोटिस नहीं किया इसके बाद 2004 में इनकी तुम अडेंजर सोसेशन मूवी आई इस फिल्म में ये मनीशा कोईराला के साथ दिखे थे लेकिन बदकिस्मती से इनकी ये फिल्म भी बॉक्स आफिस पर फ्लॉप रही अब आडियन्स ये दिल आशकाना के हीरो करनात को धीरे धीरे भुला चुकी थी इसी के चलते इन्होंने पांस साल का गैप लिया और 2009 में इन्होंने सुधीर मिस्त्रा की फिल्म 13 क्या होगा जौनी से बॉली बॉड में कमबेक किया इस फिल्म में इन्होंने एक ड्रग एडिट का करदार निभाया था इसमें इनके साथ सोहा अली खान नजर आई थी इनकी ये फिल्म भी बॉक्स ओफिस पर फ्लॉप रही क्योंकि अब तक ये ओडियन्स के दिमाग से उतर चुके थे इसके बाद इन्हें आगले 11 साल तक कोई फिल्म नहीं मिली और फिर फाइनली सन 2020 में इन्होंने अपनी होम प्रोडक्शन फिल्म गंस ओब बनारस से बाफसी की ये फिल्म बिनोद घन्ना की आखरी फिल्म थी इस फिल्म से करन के साथ साथ 20 साल वाद सिल्पा सिरोकर ने भी कमबैक किया था इनकी ये फिल्म सुपर हिट तो नहीं रही लेकिन इन्हें इस फिल्म से लोगों ने अब दोबारा नोटिस किया इस सब के अलावा ये 2021 में बिग बॉस ओटिटी के कंटेस्टेट भी रह चुके हैं ये यहाँ पर 15 दिन तक लगातार बने रहे थे दोस्तो अगर बात करें इनकी मेरिड लाइफ की तो इन्होंने अभी तक साधी नहीं की है और ये सिंगल है हम आसा करते हैं कि इनकी आगे आने वाली सभी फिल्में बॉक्स आफिस पर सफल रहें तो दोस्तो ये थी ये दिल आजकाना फिल्म के जाने माने कलाकार करनात की लाइफ इस्टोरी दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नई हो तो ऐसी ही और वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस उपर वाले बैल के आइकन को जरूर आउन कर दिजे और साथ में लाइक, सेयर और कमेंट करना भी ना भूले आपका बहु मुल्ले समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट इस्टोरी में तब तक के लिए भाई भाई